नमस्कार दोस्तों, जैसा आपको पता है हम आपको स्पेशल हरियाणा की न्यूज़ देते हैं। तो आज की जो ताज़ा खबर है उसके अकॉर्डिंग टीजीटी की जो इंग्लिश के लिए 1035 पोस्ट है तो उनको रद्द करने की तैयारी है। सरकार ने इसके लिए अपने जो नियम है वो उनको हवाला देते हुए CS HARYANA से सिफारिश की है। तो पूरी की पूरी जानकारी हम आपको इस वीडियो के अंदर देने वाले हैं। तो आप चाहे इस भर्ती से रिलेटेड हो या ना हो, क्योंकि भविष्य के अंदर कोई ऐसी भर्ती है जो आपने फॉर्म अप्लाई कर रखा है तो वो भी शायद रद्द हो जाए, क्योंकि ये कुछ ऐसे जो नियम बना रहे हैं इनके लिए अभी हमें थोड़ा सा एकजुट होकर यूनियन के अकॉर्डिंग या फिर कुछ ना कुछ हमें इकट्ठा होकर सरकार के जो इस फैसला है, इस फैसले के विरुद्ध अपने को कार्यवाही करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो कम से कम आपको क्या करना है और कितने स्टूडेंट्स कुछ इसके अंदर कर सकते हैं, तो वो सारी सारी जानकारी हम इस वीडियो के अंदर आपको बताएंगे। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। आज की जो हेडिंग है वो है इंग्लिश टीजीटी के 1035 पदों की भर्ती प्रक्रिया रद्द करने की तैयारी। तो ये जो पूरी न्यूज़पेपर की कटिंग है ये आज का दैनिक जागरण न्यूज़पेपर की कटिंग है। इसके अंदर जो सारी चीज़ें लिखी हुई है मैं आपको वैसे पढ़ के बता देता हूँ, क्योंकि मैंने ये सारी जानकारी पढ़ ली है, तो आपको मुख्य खबर जो है वो बता देता हूँ। अभी कुछ दो दिन पहले जैसे मैंने आपको कल न्यूज़ दी थी भाई, सुप्रीम कोर्ट ने दो हज़ार छः के अंदर जो टीजीटी की भर्ती निकाली थी, दो हज़ार दस में जो चयनित हुए थे पीटीआई, तो वो पीटीआई की भर्ती जो थी आपकी कैंसिल कर दी है, रद्द कर दी है सुप्रीम कोर्ट ने। उसी की तर्ज के ऊपर दोस्तों 1035 जो इंग्लिश की टीजीटी की पोस्ट है सरकार उनको रद्द करने जा रही है। और उसका मुख्य कारण क्या बता रही है कि जो पिछले वर्षों के अंदर क्या था, पहले इंटरव्यू होता था और अब इंटरव्यू नहीं है, इंटरव्यू समाप्त है। एक तो ये अड़चन दी है और दूसरा हवाला दिया है कि पहले जो है सोशल इकोनॉमिक के आधार पर बच्चे के नंबर नहीं दिए जाते थे, अब सोशल इकोनॉमिक क्राइटेरिया के अकॉर्डिंग जो मार्क्स दिए जाते हैं तो वो भी आपका इसके अंदर अड़चन बता रहे हैं। तो इन सभी चीज़ों के लेके सरकार क्या कह रही है, जैसे पहले उन्होंने एडवोकेट जनरल हैं जो हमारे, उनसे राय मांगी तो उन्होंने भी यही नियम में यही उन्होंने राय दी कि भाई इस भर्ती को नए सिरे से विज्ञापित किया जाए और इस भर्ती को रद्द कर दिया जाए, नए सिरे से अगर भर्ती को करेंगे तो ठीक रहेगा, उसके अंदर कोई अड़चन नहीं आएगी। इसी के अकॉर्डिंग कल उन्होंने ऑफिशियल लेटर के द्वारा CS HARYANA यानी कि जो चीफ सेक्रेटरी हरियाणा है, मुख्य सचिव हैं हमारे, तो उससे राय मांगी है और मुख्य सचिव का जो जवाब आना है वो अभी तक पेंडिंग है। उनका भी जवाब 100% यही आएगा दोस्तों, अभी तक आया नहीं है, लेकिन जो आएगा जवाब आपको पता भी है और मैं आपको बता भी देता हूँ। वो कहेंगे कि HSSC कभी भी उसके अंदर या पावर होती है, वो अपनी कभी भी भर्ती को ड्रॉबैक कर सकती है, वापस ले सकती है। तो अभी आपकी जो भर्ती है वो कंप्लीट तरीके से पूरी नहीं हुई है, इसी वजह से वो उसको बीच में ही कैंसिल कर देती है, कर सकती है। और इसको करने की पूरी तैयारी भी है, क्योंकि सरकार ने अपना मन बना लिया है। जैसे अपनी पीटीआई की भर्ती रद्द हुई है उसी तरीके से ऐसे ही इस भर्ती को भी रद्द करने की पूरी तैयारी कर ली है।
आपको पता भी होगा अगर एक बार भर्ती रद्द होगी तो अगले दो तीन साल तक आपका जो युवा है पिछले इतने टाइम से वेट कर रहे हैं, उनका जो भविष्य है वो कहीं ना कहीं अंधेरे में जाता हुआ नज़र आ रहा है। और आपने ये भी देख रहा होगा अभी जो अर्थव्यवस्था है उसके अकॉर्डिंग जो कोविड नाइन्टीन का कहर चल रहा है पूरे विश्व के अंदर, तो उसके अकॉर्डिंग आगे आने वाला जो टाइम है उसके अंदर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होगी, क्योंकि अभी जॉब की ज़रूरत है जनता को, युवाओं को जो इतने लंबे समय से मेहनत कर रहे हैं और सरकार इन भर्तियों को रद्द के ऊपर रद्द करने जा रही है। तो आप लोगों को करना क्या है दोस्तों, अगर आप ट्विटर यूज़ करते हो या आप फेसबुक यूज़ करते हो तो सीएमओ हरियाणा के नाम से जो आपका ऑफिशियल पेज है, चीफ सेक्रेटरी हरियाणा के नाम से जो ऑफिशियल पेज है, या फिर आपका कुछ और जैसे आपके कैबिनेट मंत्री हैं, आपका शिक्षा मंत्री हैं, HSSC बोर्ड है, इन सभी को कम से कम कम से कम अगर हज़ार स्टूडेंट्स आपके ट्वीट करते हैं डेली, उनको मेल करते हैं, उनको मैसेजेस करते हैं और मैसेजेस के अंदर आपकी उचित शब्दों के अंदर एक पैटर्न के अंदर अच्छे तरीके से सारी चीज़ें अगर लिख के ये आप रिक्वेस्ट करते हो तो शायद हो सकता है कि एक दो परसेंट सरकार मान ले कि आपकी बातों को, क्योंकि ये जो भर्ती के अंदर डिले किया है इसके पीछे भी कौन है, इसके अंदर किसी युवा का तो हाथ नहीं है, क्योंकि जो स्टूडेंट्स जो कैंडिडेट थे जिन्होंने अप्लाई किया था वो तो किसी भर्ती को लेट करने में उनकी तो कोई प्रॉब्लम होती नहीं है, ना ही वो किसी भर्ती के अंदर अड़चनों में आगे आते हैं, लेकिन सरकार की वजह से ही ये भर्ती डिले हुई है। तो इसीलिए सरकार ये जो नए नए रूल्स बना के इन भर्तियों को कैंसिल करने की तैयारी में है। तो आप लोगों को इकट्ठा होकर और कहीं नहीं जाना, घर से बाहर जाने की ज़रूरत नहीं है, ना ही कोई सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट जाने की ज़रूरत है। सबसे पहला जो आपका मुख्य कार्य है वो आपका यही बनता है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट से भी क्या जवाब आना है, ये HSSC के पास ड्रॉबैक की पावर होती है, वो अपनी वैकेंसी को कभी भी वापस ले सकती है। ठीक है, तो ये आपका कोई भी नोटिस जब भी आता है ऑफिशियल नोटिस, उस नोटिफिकेशन के अंदर आप देख सकते हो, तो उसके अकॉर्डिंग HSSC आप ले सकती है। लेकिन अगर आप ये रिक्वेस्ट करोगे सीएमओ साहब से या फिर अपने ट्वीट करते हो तो उसके अकॉर्डिंग आपका हो सकता है कि ये भर्ती कैंसिल होने से बच जाए। इसके अकॉर्डिंग और भी बहुत सारी भर्तियाँ हैं जो कैंसिल होने की कगार के ऊपर हैं, उन सभी के बारे में हम लाइव सेशन के दौरान आप लोगों से बात करेंगे। अगर आप नए हैं चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, ताकि जैसे ही हम आप लोगों से रूबरू होंगे तो उसी दौरान हम सारा डिस्कशन कर सकेंगे इसके रिगार्डिंग। तो वो आपकी नेक्स्ट जो हमारी वीडियो होगी उसके अंदर करेंगे। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कर दीजिए। मुझे लाइक की ज़रूरत नहीं है, मुझे किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं है, लेकिन हर जो युवा है उसके पास ये वीडियो होनी चाहिए ताकि वो अपने कड़े से कड़े कदम सरकार की इस जो हवाला दे के जो चिट्ठी लिखी है उन्होंने, इसके अकॉर्डिंग वो अपना तैयार कर सके एक पैटर्न, और उसके अकॉर्डिंग सरकार के जो ये फैसला है इसका विरोध कर सके। तो दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगी है, जो भी सजेशन लगा है तो आप अपनी राय ज़रूर बताएं। थैंक यू दोस्तों, ये आपने वीडियो यहाँ तक देखी। Have a good day.